आज के वीडियो में आप लोगों को ज़रूरी बात बता रहा हूँ। यदि आपको साधना करना है या साधना कर रहे हैं, उनमें आपको मन नहीं लगता, ध्यान आप सही से नहीं लगा पाते हो और आप जैसे ही साधना करने बैठते हो आपके मन में अलग-अलग ख्याल आने लगता है, विचार आने लगता है और आप चाह करके भी उस विचार को नहीं भगा पा रहे हो, नहीं हटा पा रहे हो, तो आप साधना कैसे करोगे? आपका तो साधना हो ही नहीं सकता, आप साधना में आगे बढ़ ही नहीं सकते और आपको किसी भी प्रकार की आध्यात्मिक ज्ञान शक्ति का अनुभव नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें आपको ध्यान अस्थायी करने की ज़रूरत होता है, न कि अपने मन को भगाने की और दौड़ाने की ज़रूरत होता है। आपकी मन जितना शांत होंगे आपको ध्यान में उतना ही ज़्यादा रुचि होगा, आपकी ध्यान उतना ही अच्छा से लगेगा। यदि इस तरह का आपके साथ भी होता है, ध्यान नहीं लगा पा रहे हो, मन शांत नहीं होता है, मन में बेचैनी रहता है, फिर भी साधना करना चाहते हैं और साधना आपका नहीं हो पा रहा है, मंत्र जाप करते हैं एक दो पाँच या दस बार करते हैं, इसके ज़्यादा आप मंत्र जाप नहीं कर पा रहे हो, तो आपको क्या करना चाहिए? दो चार पाँच बार यदि आप मंत्र जाप करते हो और इसके ज़्यादा यानी कि एक माला पूरा आप मंत्र का जाप नहीं कर पा रहे हो, तो आपको क्या परेशानी हो सकता है और क्या आपको करना चाहिए? तो यदि आपको इस प्रकार की कोई भी परेशानी है, इस प्रकार की कोई भी लक्षण आप में दिख रहा है या आपके साथ हो रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। आप एक योग्य गुरु ढूंढिए, क्योंकि आपकी शक्ति इसलिए आपको भटका रहे हैं कि आपका कोई योग्य गुरु नहीं है, आपको कोई रास्ता बताने वाला नहीं है। जैसे ही आपको रास्ता बताने वाला मिल जाते हैं, आपके शीश पर हाथ रखने वाला मिल जाते हैं, आपको राह दिखाने वाला मिल जाते हैं, आपको रास्ता दिखाने वाला मिल जाते हैं कि इस रास्ते से चलिए, आपको रास्ता पूरा साफ दिखेगा और आप उस रास्ते से चलोगे, आप अपने गुरु के कहे अनुसार चलोगे तो आपको हर तरह की साधना में मन लगेगा और गुरु के आशीर्वाद से आपकी बेचैनी, चिंता और जो साधना में मन नहीं लग रहा हो, ध्यान नहीं लगा पा रहे हो, वो सब दूर हो जाएगा और आप उस दिन से ही आपको मन लगना शुरू हो जाएगा और ध्यान भी आप लगा पाओगे और आप एक सच्चे और अच्छे साधक भी बन के दिखा पाओगे। यह जानकारी आपके लिए है कि आप के साथ में यदि ऐसा होता है, आपके साथ में इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम होता है, तो सीधा एक ही इसका उपाय है कि आप गुरु धारण करें। गुरु धारण करिएगा, आपके मन में शांति होगा और आपके शक्ति या आपके आसपास किसी भी प्रकार की नेगेटिव ऊर्जा या पिशाचनी या डाकनी या कोई चुड़ैल आपको ध्यान नहीं लगने दे रहा, ध्यान नहीं लगा पा रहे हो आप या नहीं लगने दे रहा है, तो आपको ध्यान लगने भी देगा और आप लगा भी पाओगे, क्योंकि गुरु के आशीर्वाद आपके साथ होगा तो वह शक्ति आपसे ऐसे ही दूर चले जाएंगे और आपके कार्य में बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे और आप अच्छे से साधना कर सकोगे और लोगों को भला भी कर सकोगे। और आप एक योग्य गुरु बनाते हो तो आपको वह सब कुछ सिखाएंगे कि कैसे कैसे लोगों को भलाई करना है, कैसे अपनी रक्षा करना है और कैसे अपने घर परिवार को देखभाल करना है, किस तरह से आगे बढ़ना है। योग्य गुरु यदि आप बना लेते हो तो आपको यह सभी चीज़ें सिखा देते हैं और आप इस तरह से करके लोगों को कल्याण कर सकते हैं।